नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों ये जो हैंडसेट आप हमारे हाथ में देख रहे हैं samsung ब्रांड का है। यहाँ देखिए samsung की ब्रांडिंग है और दोस्तों मॉडल नंबर है samsung galaxy A70s। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है samsung galaxy a70s, ठीक है। और दोस्तों डिवाइस में प्रॉब्लम ये है कि डिवाइस हमारी patternlock है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए डिवाइस को मैं अनलॉक करूंगा और ये देखिए ड्रा अनलॉक पैटर्न, ओके। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे आप samsung galaxy a70s का patternlock, pin lock या password lock, किसी भी टाइप का लॉक कैसे आप रिमूव करेंगे, ठीक है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा और बहुत आसानी से आप अपने samsung galaxy a70s का किसी भी टाइप का लॉक रिमूव कर पाएंगे, ओके। अब यहाँ दोस्तों आपको एक प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। ये देखिए डिवाइस को मैं पावर ऑफ करना चाह रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ देखिए पावर और पावर ऑफ, ओके। तो मैं डिवाइस को पावर ऑफ नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। यहाँ बोल रहा है कि पहले आप अपना पैटर्न ड्रा करिए तब जाके आप अपनी डिवाइस को पावर ऑफ कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ डिवाइस को हम पावर ऑफ भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो कैसे इस डिवाइस को अनलॉक करेंगे, इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही बेहतर, बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक बताने वाला हूं और बहुत आसानी से आप अपनी डिवाइस को अनलॉक कर पाएंगे, ओके। अब एक चीज़ और दोस्तों, यहाँ आजकल जो भी samsung के न्यू हैंडसेट आ रहे हैं, ठीक है, जिनमें सी टाइप का पोर्ट है, ये देखिए सी टाइप का पोर्ट है ना, चार्जिंग पोर्ट जो है कि सी टाइप का, ठीक है, वो डिवाइस recoverymode पे नहीं जा रही है। आप बहुत ट्राई कर रहे हैं बट recoverymode जो है कि जल्दी जा नहीं रहा, फेल्ड कर जा रहा है, ठीक है। और मैंने भी बहुत ट्राई किया और कई बार ट्राई करने के बाद भी ये मेथड फेल्ड हो जा रहा है। तो ये जो मेथड मैं आपको बता रहा हूँ, इस मेथड को आप फॉलो करिए और आपके पास कोई भी samsung का हैंडसेट हो, कोई भी सी टाइप पोर्ट का जो भी लेटेस्ट हैंडसेट हो samsung का, ठीक है, आप सारे हैंडसेट को बहुत आसानी से recoverymode पे ले जा पाएंगे, कोई भी हैंडसेट हो, ठीक है। और बाकी सारे मेथड सेम है, आपको सेम तरीका से वो सारे samsung के सभी डिवाइस को अनलॉक कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे इस डिवाइस को recoverymode पे ले जाना है, ठीक है। और दोस्तों मेरा दावा है कि जो ट्रिक मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये ट्रिक आपको पूरे यूट्यूब में आपको किसी ने भी नहीं बताया होगा, ठीक है। अब यहां दोस्तों देखिए मैं आपको एक बार दिखा देता हूं। ये देखिए डिवाइस को अगर मुझे recoverymode पे ले जाना है तो सिंपल प्रोसेस ये होता है, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, ठीक है, इन दोनों बटन को हम प्रेस करके रखते हैं, ठीक है। आफ्टर टेन सेकेंड बाद हमारी डिवाइस पावर ऑफ होगी। जैसे ही पावर ऑफ होगी हम वॉल्यूम अप और पावर बटन को प्रेस कर देंगे, ये देखिए। लेकिन दोस्तों यहाँ जो है recoverymode वर्क नहीं करेगा। अभी देखिए डिवाइस हमारी ऑन होने दीजिए, ये देखिए ऑन हुई, मैंने फिंगर हटा ली, लेकिन यहाँ recoverymode फेल्ड हो जाएगा, वर्क नहीं करेगा।
इसलिए दोस्तों इस वीडियो को ध्यान से देखिए, मैं जो आपको ट्रिक बताने वाला हूं, ये देखिए फाइनली ये देखिए फेल्ड हो गया, हमारी डिवाइस recoverymode पे नहीं गई, ठीक है। यहाँ ये मेथड फेल्ड कर गया, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, ये ट्रिक आपके लिए one of the best trick बनने वाली है। और दोस्तों जैसा कि मैंने कहा कि पूरे यूट्यूब वीडियोस में आज तक आपको ऐसी ट्रिक किसी ने भी नहीं बताया होगा, ठीक है। मेथड बिल्कुल सेम है दोस्तों, आपको सिर्फ करना क्या है, डिवाइस को पहले तो आप किसी केबल के थ्रू कनेक्ट कर लें, ठीक है। ये देखिए केबल है, मैंने केबल के थ्रू कनेक्ट कर लिया, ओके, डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई। बस एक चीज आपको ध्यान देना है, डिवाइस को जो आप केबल के थ्रू कनेक्ट करेंगे तो वो आप लैपटॉप या पीसी से कनेक्ट करके रखें, ठीक है। अब ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए मेरे पास एक लैपटॉप है, ओके, और ये देखिए मैंने डिवाइस को, ये देखिए लैपटॉप के थ्रू कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। बस इतना आपको ध्यान देना है दोस्तों कि डिवाइस को किसी पीसी या लैपटॉप के थ्रू कनेक्ट करें, ठीक है, न कि किसी चार्जर के थ्रू, ठीक है। तो आपने देखा डिवाइस को मैंने अपने लैपटॉप के थ्रू कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। और अब देखिए अब सेम मेथड मैं अप्लाई करूंगा और डिवाइस हमारी 110% recoverymode पे जाएगी। अब देखिए दोस्तों डिवाइस हमारी ऑन है और बिल्कुल सेम मेथड मैं यहाँ पे अप्लाई करूंगा, ठीक है। सबसे पहले वॉल्यूम डाउन और पावर बटन को प्रेस करूंगा टेन सेकेंड के लिए, डिवाइस हमारी ऑफ होगी और जैसे ही ऑफ होगी तुरंत मैं वॉल्यूम अप और पावर बटन को प्रेस करूंगा। ये देखिए ऑफ हुई, मैंने तुरंत वॉल्यूम अप और पावर बटन को मैंने प्रेस कर दिया, ठीक है। डिवाइस को ऑन होने तक इंतजार करिए, जैसे ही samsung का लोगो अपीयर होगा आप दोनों फिंगर अपनी यहाँ से हटा लेंगे, ठीक है। अब ये देखिए, अब आप देखेंगे दोस्तों कि आपकी डिवाइस 110% recoverymode पे जाएगी। ये देखिए डिवाइस हमारी recoverymode पे चली गई, ओके। तो यहाँ दोस्तों आपको ध्यान बस इतना देना है कि सिंपल आप जो ये केबल कनेक्ट कर रहे हैं ये आप किसी चार्जर से नहीं कनेक्ट करेंगे, आपको सिंपल किसी पीसी या लैपटॉप से कनेक्ट करना है, ओके। बिल्कुल मेथड सेम है, लेकिन आपको ये जो केबल कनेक्ट करना है ये किसी लैपटॉप या पीसी से, ठीक है। अब यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं डिवाइस हमारी पूरी तरह से recoverymode पे चली गई है, ठीक है। अब चूंकि हमें डिवाइस को अनलॉक करना है इसलिए हमें सिंपल जाना होगा वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट पे, ठीक है। तो ये वॉल्यूम डाउन वाली बटन है, इसका यूज करके हम चले जाएंगे वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट पे, ओके। अब यहाँ पे आने के बाद हमको ओके करना है। ओके करने के लिए पावर बटन है, पावर बटन को आप एक बार प्रेस कर देंगे। जैसे ही पावर बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपको मिलेगा, कैंसल और फैक्ट्री डेटा रीसेट, ठीक है। तो आपको सेकंड वाले ऑप्शन पे जाना है, तो सिंपल ये वॉल्यूम डाउन बटन है, वॉल्यूम डाउन बटन की हेल्प से चले जाइए फैक्ट्री डेटा रीसेट पे, ओके। और यहाँ पे आने के बाद आपको ओके करना है, तो ओके करने के लिए पावर बटन है, पावर बटन को आप एक बार प्रेस कर देंगे और यहाँ देखिए कुछ सेकंड वेट करने के बाद आपको डेटा वाइप कंप्लीट का मैसेज आ जाएगा और ऊपर की तरफ बोल रहा है रिबूट सिस्टम नाउ, यानी कि सिस्टम को रिबूट करिए। तो रिबूट करने के लिए पावर बटन है, पावर बटन को आप एक बार प्रेस कर देंगे, आपकी डिवाइस यहाँ पे रिबूट हो जाएगी।
ठीक है, आप मॉडल देख रहे हैं Samsung Galaxy A70s, ठीक है। और अब हम केबल को डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ दोस्तों मेन ट्रिक ये है कि अगर आपको samsung का कोई भी हैंडसेट हो और अगर आपको recoverymode पे ले जाना है तो उसको केबल के थ्रू कनेक्ट करें लैपटॉप या पीसी का यूज करके, ठीक है। आप अपने लैपटॉप या पीसी में केबल कनेक्ट करें, तब जाके आपकी डिवाइस recoverymode पे ऑन होगी। अदरवाइज आप परेशान हो जाएंगे और आपकी डिवाइस recoverymode पे बिल्कुल नहीं जाएगी। तो ये ट्रिक आप याद रखिए और फॉलो करिए। बिल्कुल 110% मैंने आपको करके दिखाया। सिर्फ और सिर्फ आपको करना इतना है कि लैपटॉप या पीसी से अपने डिवाइस को कनेक्ट करके उसके बाद आपको ये मेथड, अ, अप्लाई करना है। आपकी डिवाइस 110% recoverymode पे जाएगी। और ये मेथड samsung के सारे डिवाइसेस जो भी लेटेस्ट हैंडसेट हैं वो सारे में अप्लाई होता है। आप इसमें, अ, जो ये मेरा ट्रिक है आप इसको ज़रूर एक, एक बार ट्राई करिए। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है और मेरा ट्रिक अगर आपको हेल्पफुल है तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और ऐसे ही हेल्पफुल ट्रिक के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो यहाँ दोस्तों, अ, मैंने डिवाइस को hardreset किया है। अ, ये जो मेथड है इस मेथड को बोलते हैं hardreset. और hardreset करने के बाद डिवाइस चालू होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो आपको थोड़ा सा यहाँ वेट करना होगा। और दोस्तों जब आपकी डिवाइस चालू होगी तो आप देखेंगे कि आपके डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा और आपकी डिवाइस 110% अनलॉक हो जाएगी। तो वेट करिए। दोस्तों एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूँ इस बात को, अगर आपको डिवाइस को recoverymode पे ले जाना है तो जिस केबल से आप डिवाइस को कनेक्ट कर रहे हैं वो केबल किसी चार्जर से कनेक्ट नहीं होना चाहिए, वो केबल आपके लैपटॉप या पीसी से कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है। तब जाके आप अपनी डिवाइस को सक्सेसफुली recoverymode पे ले जा पाएंगे। अदरवाइज आप डिवाइस को किसी भी कंडीशन में recoverymode पे नहीं ले जा पाएंगे। तो ये चीज़ आप ध्यान दें। samsung का कोई भी हैंडसेट हो, लेटेस्ट कोई भी हैंडसेट हो, खासतौर से जिसमें सी पोर्ट होता है, ये देखिए सी पोर्ट है, ठीक है, तो जिसमें भी सी पोर्ट है अगर आपको recoverymode पे ले जाना है तो आपको लैपटॉप या पीसी के थ्रू केबल से कनेक्ट करना होगा। उसके बाद आप मेथड ट्राई करिए, आपकी डिवाइस 110% recoverymode पे जाएगी। और दोस्तों मैं फिर से एक बात ये रिपीट करता हूँ कि अभी तक आपको ये ट्रिक पूरे यूट्यूब वीडियो में किसी ने भी नहीं बताया होगा। अब यहाँ देखिए डिवाइस हमारी चालू होने वाली है और यहाँ पे कुछ बाय डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन होते हैं, तो वो एप्लीकेशन जो है कि यहाँ पे इंस्टॉल होगा। तो थोड़ा सा वेट यहाँ भी करना होगा आपको।
अब यहाँ देखिए दोस्तों, डिवाइस हमारी रिबूट होने के बाद पूरी तरह से चालू हो चुकी है। और जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि जब आपकी डिवाइस चालू होगी तो आपके डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। ओके, तो अभी के लिए हमको करना क्या होगा, ये जो एंड्रॉयड सेटअप है इसे पूरी तरह से कंप्लीट करना होगा, ठीक है। तो चलिए इसे कंप्लीट कर लेते हैं। हम सिंपल यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। ओके, उसके बाद यहाँ लिखा है I have read, ये बॉक्स को चेक कर देंगे। उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट करेंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से आपको स्किप पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ से डोंट कॉपी, और अब आपको बस सिंपल ये एंड्रॉयड सेटअप कंप्लीट करना है। यहाँ नेक्स्ट, ठीक है, मोर, एक्सेप्ट। यहाँ से आप चाहें तो पैटर्न पिन या पासवर्ड अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे यहाँ से स्किप करूँगा, skip anyway. Okay, next, skip, skip, और फाइनली ये फिनिश का मैसेज आ गया, तो यहाँ से फिनिश कर देंगे। ओके, यहाँ से आप ये एरो है, आप ऊपर स्लाइड करिए, यहाँ ओके करिए और यहाँ से आप डन कर दीजिए। और फाइनली दोस्तों ये देखिए मैंने सेटअप पूरी तरह से कंप्लीट किया, हमारी डिवाइस 100% ये देखिए अनलॉक हो गई। आप देख सकते हैं अब यहाँ किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो मेरी वीडियो थी, इस वीडियो में मेरा जो मेन टॉपिक था वो आपको ये बताना था कि आप samsung के जो भी लेटेस्ट हैंडसेट हैं उनको recoverymode पे ले कैसे जाएंगे, ठीक है। फिलहाल मैंने इस वीडियो में आपको बता दिया कि कैसे आप samsung के सारे हैंडसेट को recoverymode पे ले जाएंगे, और साथ ही साथ मैंने आपको samsung galaxy a70s का pattern lock, pin lock और password lock भी रिमूव करने का तरीका बता दिया। ओके, तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल है, पसंद आती है, तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए, और ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट ऐसी ही वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.